नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Shivkant. दोस्तों, अगर आपको भी अपने मोबाइल फ़ोन की battery को बार बार चार्ज करना पड़ता है तो इस वीडियो पर आप बने रहिए। इस वीडियो में आपको कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के बारे में नहीं बताने वाला हूं। मैं आपको अपने मोबाइल फ़ोन में ही कुछ ऐसी सेटिंग्स बताने वाला हूं जिसको कि अगर आप ऑन कर लेते हो या फिर मैं जो बातें आपको बताने वाला हूँ अगर उस बातों का आप ध्यान रखते हो तो आपकी मोबाइल फ़ोन की battery ज़्यादा लंबे समय तक चलेगी। तो चलिए दोस्तों, मिलकर देख लेते हैं कौन सी कौन सी सेटिंग है और कैसे इसको अप्लाई करना है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए अब वीडियो शुरू कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको अपने फ़ोन के सेटिंग को ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको battery सर्च कर लेना है और यहाँ फिर आपको battery सेवर का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ बाय डिफ़ॉल्ट ऑफ रहेगी, आपको यहाँ से इसे ऑन कर देना है। फिर आपको बैक आ जाना है। फिर यहाँ पर आपको अपने फ़ोन के कंट्रोल पैनल को ओपन कर लेना है और यहाँ अगर आपको ब्लूटूथ या वाईफाई जिसकी आपको आवश्यकता नहीं है ऑन दिखाई दे तो उसको आपको ऑफ कर देना है। जैसा कि मुझे इस समय वाईफाई कोई आवश्यकता नहीं तो मैं इसको यहाँ से ऑफ कर देता हूँ। और यहाँ पर आपको अपने मोबाइल फ़ोन में एक डार्क मोड नाम से एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करके इसे भी आपको ऑन कर देना है। क्लिक करके इसे ऑन रखते हो तो आपके फ़ोन की battery बहुत कम खर्च होने वाली है। अगर आप इसको यहाँ से ऑन करते हो तो आपके फ़ोन की पूरी सभी सेटिंग्स आपको ब्लैक नज़र आएगी। आप अगर कोई वीडियो वगैरह देखते हो या कोई पिक्चर्स वगैरह खींचते हो या देखते हो तो उसमें आपको कोई भी चेंजिंग देखने को नहीं मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं हम 4 नंबर की सेटिंग के बारे में। आपको अपने मोबाइल फ़ोन की डिस्प्ले पे कभी भी लाइव वॉलपेपर लगा के नहीं रखना है। जैसे कि आप देख पा रहे हो इस समय ये एनिमेटेड वॉलपेपर है। इस प्रकार का कोई वॉलपेपर नहीं होना चाहिए, इसमें एनिमेशन नहीं होना चाहिए, बिल्कुल इस तरह रहना चाहिए। तो अगर आप इस प्रकार का वॉलपेपर रखते हो तो भी आपके फ़ोन की battery बहुत ही ज़्यादा कंज्यूम होगी। तो दोस्तों, आप इस प्रकार से अपने फ़ोन की battery को ड्रेन होने से बचा सकते हो। I hope video आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको किस प्रकार की वीडियो और चाहिए। धन्यवाद दोस्तों, thank you.